नमस्कार दोस्तों आप सही का स्वागत है मेरी यूटूब चेनल आल इन पंचायत में आप सही को पता ही है मेरी यूटूब चेनल आल इन पंचायत है और आप अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें जिससे आपको मेरी प्रत्तेकने वीडियो और प्रत्तेकने अफडेट के ज अरवे नेट कर सके संदोंगोटां करता इस प्रॉटल एक दिन करता है जब होता है जब होता है तो उसमें कई सारी खांवियां रहती तो उसमें सुधार कार्य भी होता है तो मेंटेनेस एक्टिविटी अब होने जा रही है परसों के दिन दो जून को पोर्टल बंद रहेगा तो दो जून को हम ना तो बर्थ रेश्टेशन कर पाएंगे ना ही डेथ रेश्टेशन कर पाएंगे उस दिन पूरे पोर्टल में अ तो दोस्तों आपको नया पोटल तो पता ही है बर्थ और डेथ रेजिस्टेशन का dc.crsorgi.gov.in ठीक है ये लिंक है इसकी मैं डेस्क्यूशन बाक्स में भी इसकी लिंक हर वीडियो के दिये जा रहा हूं एक दिन के मेंटेनेंस के लिए जा रहा है उस दिन बंद रहेगा तो वो मैं आपको दिखायता हूं पोर्टल पर ही दिख रहा है यह दिखेए यहां लिखा आ रहा है सेड्यूल मेंटेनस एक्टिविटी ऑजन 2 जून 2024 संडे ठीक है maintenance activity के लिए 2 जून 24 संडे के दिन रवियार के दिन जो है पोर्टल बंद रहेगा from 12 noon to 9 pm 12 बज़े दोपेर से रात के 9 बज़े तक ठीक है and the portal will not be available for event registration और जो पोर्टल है वो event registration event registration मतलब birth और date का जो event है वो registration के लिए पंजियन के लिए available नहीं रहेगा उपलब्द नहीं रहेगा तो दो तारी को दोस्तों schedule maintenance activity रखी गई है जिसमें हमें जो दिक्कते आ रहे हैं कि एकड़म से नया portal launch होता है तो हमने अभी receipt number की सबसे ज़्यादा दिक्कते आ रहे हैं और भी दिक्कते जो होंगी तो उनको solution के लिए कि पोर्टल लांच होता है जब हम करते हैं तब हमें समझ भी आता है कि यह गल्तियां आ रहे हैं तो उसके maintenance के लिए अब दो जून को पोर्टल बंद रहेगा और उस दिन जो problem आ रहे है वो solution करकर अब प देखेंगे तो हमारा जो problem से वो solve हो जाएंगी ठीक है तो आप दो दिन रुख जाएए आज 31 तारीक हो कि एक और दो परसों तक है उस तीन तारीक से सही तरीके से पोर्टल चलने लगेगा ठीक है तो फिर मैं आपको पता दूँगा जो जो भी problem सारी हम देखेंगे पूरा अपडेट की जनका ही प्राप्त होती रहे है तो दोस्तों आप से ही का बहुत धन्यवाद